हलो हलो आज मैं आपको एक ऐसी इस्पेशल चीज बता रही हूं जो आपने साइड ही कभी खाई हो ये हैं मेरे हरे चनों की वर्फी आप कहेंगे दादी ये कैसे हरे चनों की मैंने पहले चने लिए और उन चनों को अच्छा छीला और छीलने के बाद उनको मिक्सी में डाल कर पीश लिया मिक्सी में पीशने के बाद मैंने इसमें दो चम्मच घी डाला और घी डालके मैंने इसमें अपने चने डाले देखिए मैंने चनों को बहुत ही बारीक पीश लिया था उसके बाद मैंने उन चनों को जो है कढ़ाई में सुनहरा होने तक भूज लिया जब मेरे चने भुझ गए, मेरे चने पाव भर के अंदाज के थे, इसलिए उसमें मैंने 100 ग्राम खुआ मिला दिया, और खुआ मिलाने के बाद मैंने उसमें थोड़ी सी एक तोरी सक्कर डाल दिया, और सक्कर डाल कर मैंने उसमें काजू डाल दिया, और काजू डाल कर उसको मुझे थ कवाने के बाद मैं जो है उसको काटती हूं इसलिए यह मेरी बर्फी बनती है अब आप कहेंगे दादी इस वर्फी से क्या फायदा है चने तो बहुत ही फायदे वाले होते हैं हरे चनों में भरपूर मात्रा में फाइवर पाये जाता है इससे हमारे जो बढ़ा हुआ खराब कोलॉस्ट्रोल होता है वह कंट्रॉल होता है और अगर हम लोग रोज देली नित भी मेहने तक घरे चनों को छील कर और सुबै और हैं तो हमारी सुगर ही निश्च थी कंट्रॉल हो आजाती है आप चाहें तो इसको टवाण कैस्त कर सकती आप पहले ले लागे और फिर एक मेहने तक आप अपनी जो है चनों कोघाly एक मुठ्थी सुब्ए और गुठ्थ最 हौना खाना चाहिए इन चनों को खाने से हमारी जो है energy वापस आजाती है जो energy सुगर से को यान वीमारियों से क्खतम हो ग II आजाती है यह पेट के लिए भी बहुत अधिक फायद से हो ड़ाती है इसको खाने से हरे चनों को क्षानेन. us itself, hai, जो त्यूंस से लोगां से ताइप दyy Ya Jail सब्सक्सों हैं सिर्फोर से कमजोरी ज्या सवर्ड से तो इसमां मात्रा में इनर्जी पाई जाती है से की हमारी सा SAP चंता बहुत अधिक बढ़ती है अब मैं इसको थोड़ी देर और चलाऊंगी जिसमें मेरी चासनी सक्कर की चासनी तयार हो जाएगी और उसके बाद मैं इसको अपनी प्लेट में जमा दूँगी अभी देखिए मेरी चासनी थोड़ी और रह गही है इसलिए चने तो बैसे भ मैंने काजू सिर्फ डाले हैं और कोई मेवा नहीं डाली है आप चाहें तो इसमें और भी मेवा डाल सकते हैं इसमें थोड़ी सी लाइची भी डालना चाहिए यह देखिए अब हमारी बर्फी जमने को तयार हो गई है इस बर्फी को मैं अब अपनी प्लेट में डाल रही ह जिससे की यह प्लेट में चिपकती नहीं है अब मैं अपनी बर्फी को इसमें डाल रही हूं यह देखिए कितनी अच्छी और कितनी प्यारी बर्फी तैयार हो गई है इसको हम आठ दिन तक भी खा सकते हैं यह नुकसान नहीं करती है और खराब भी नहीं होती है इसको हमें बड़े ही अच्छे से खाना चाहिए ये इसमें चने थोड़ी से मेरे मौटे रह गए हैं आप चाहें तो थोड़ा और पतला कर सकते हैं आप इसमें और भी मेवाय डाल सकते हैं देखिए ये मेरी तैयार हो गई है बढ़